नमस्कार दोस्तों अपनी पोस्ट में आपका एक बार फिर से स्वागत है सपनों का शहर मुंबई जहां हर कोई अपनी किस्मत आजमाने के लिए आता है ऐसे में फिल्म इंडस्ट्री भी मुंबई में ही है और बॉलिवुड यहां पर पूर्ण रूप से बसा हुआ है और यह जगें आपने कई फिल्मों में देखी भी होंगी तो चलिए शुरू करते हैं आपको बता दें कि सबसे पहले आता है बांदरा फोर्ट यह एक ऐसी जगे है जहां पर कई फिल्मों की शूटिंग हुई है और देखने में बेहत ही खूबसूरत है यह मुंबई की सबसे प्रसिद टूरिस्ट प्लेस भी है और लोग यहां पर शाम के वक्त आना बेहत पसंद करते हैं इस जगे पर आपको कई फिल्मों की शूटिंग देखने को मिल भी जाएगी इसके बाद मरीन ड्राइव मुंबई की एक ऐसी जगे है जो बेहत पॉपुलर है और लोग यहां पर शाम के समय समुद्र और कॉफी का मज़ा उठाने के लिए आते हैं आपको बता दें कि कई मशूर फिल्म है जैसे वेक अप सिड, मुन्ना भाई, MBBS और ना जाने कितनी ऐसी फिल्म है यहां पर शूट की गई है आपको बता दें कि मरीन ड्राइव रात को इतनी खूबसूरत लगती है कि इस जगे को फिल्मों में लेना लोगों के लिए एक अफसर बन जाता है आपको बता दें कि तीसरी ऐसी जगे जहां मुंबई में लोग शूटिंग करना पसंद करते हैं वो है कुलावा कॉजवे गेटवे ओफ इंडिया के पास थे तिये मार्केट बेहद ही वियस्त मार्केट है और यहां पर कई फिल्मों की शूटिंग की जा चुकी है मुंबई का धोवी घाट भी एक ऐसी जगे है जो की विश्व प्रसिद है और यहां पर कई फिल्मों की शूटिंग हुई है इसके अलावा किरन राओ की फिल्म धोवी घाट इसी जगे पर पून रूप से शूट हुई थी इसके अलावा मुंबई में ही मुन्ना भाई MBBS की शूटिंग इसी जगे पर हुई थी आपको बता दें कि Gateway of India मुंबई की एक ऐसी जगे है जहां पर बहुत फिल्मों की शूटिंग हुई है और पुरानी और नई कई फिल्मों में आपने इसे देखा होगा मुंबई का छत्रपती शिवाजी टर्मिनस यानी कि मुंबई का सबसे एहम रेलवे स्टेशन एक ऐसी जगे है जहां पर कई फिल्मों की शूटिंग हुई चाहे वो राजकपूर हो या शारुक खान इन सभी ने इस जगे को अपनी पिच्चरों में फिल्म आया है सातवी मुंबई की सबसे पॉपूलर जगे है धारावी जहां पर कई फिल्मों की शूटिंग हुई है इतना ही नहीं ओसकर विनिंग फिल्म स्लम डॉग मिलेनियर की शूटिंग भी धारावी में हुई थी हम आशा करते हैं जानकारी आपके लिए रोचक सिदू ही होगी और आप इस अपने मित्रों के साथ आवश्य शेयर करेंगे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले बेल बटन को जरूर दबाएं धन्यवाद